सादर जय श्री कृष्ण। आप सभी भक्तजनों को दीपावली के हार्दिक शुभकामनाएं। आज हम दीपावली का यह पावन त्योहार मना रहे हैं। पंच पर्वा यह त्योहार, चूँकि भारत त्योहारों का देश है, यहाँ नित नया दिन माना गया है और इसमें अक्टूबर नवंबर मास में जो दीपावली का त्यौहार हम मनाते हैं, ये त्यौहार विशेष है क्योंकि यह त्यौहार महालक्ष्मी का पूजन है। इसमें पांच दिन विशेष होते हैं। ये प्रारंभ होते हैं dhanteras से और भाई दूज तक चलते हैं। इसमें जो बीच वाला दिन है, तीसरा दिन, जिसको हम दीपावली कहते हैं, इस दिन महालक्ष्मी का विशेष पूजन होता है। सबसे पहले तो हम ये जानते हैं कि ये त्यौहार क्यों मनाया जाता है। ये त्यौहार इसलिए मनाया जाता है चूँकि इस समय में अंग्रेजी मास से 15 अक्टूबर से 15 नवंबर के बीच सूर्य तुला अर्थात उसकी नीच राशि में होता है। इस कारण से सूर्य का बल क्षीण होता है और अमावस्या पर यह त्यौहार आता है तो dhanteras से भाई दूज तक चंद्रमा भी बलहीन होता है, चूँकि अमावस्या का समय रहता है। तो जब सूर्य और चंद्र दोनों दोनों का बल क्षीण हो रहा होता है, उस समय हम दीप के द्वारा एक नया प्रकाश पर्व मनाते हैं। इसमें दीप प्रज्वलित करना विशेष बताया गया है। प्राचीन मान्यता के अनुसार, पुराणों के अनुसार ये कहा गया है कि श्री राम जी रावण का वध करके श्री सीता जी मैया को साथ लेकर अयोध्या में इसी दिन आए और तभी से यह त्यौहार मनाया जा रहा है। हमारे शरीर में बुद्धि और मन, ये दो ऐसे तत्व हैं जिनकी आवश्यकता सभी व्यक्ति को है। बुद्धि का प्रतिनिधित्व करता है सूर्य और मन का प्रतिनिधित्व करता है चंद्र। जब इस मास में सूर्य और चंद्र दोनों ही बल से हीन हो रहे हैं, ऐसे में हमारी बुद्धि और मन पर प्रभाव पड़ना या यूं कहें कि दुष्प्रभाव पड़ना स्वाभाविक है। इसलिए हमारे ऋषि मुनियों ने, मनीषियों ने, दूरदृष्टा लोगों ने यह त्यौहार मनाया जिसमें दीपक का प्रकाश करके हम सूर्य अथवा चंद्र के बलहीन होने को भी सार्थक कर सकते हैं। हमारे जीवन में यह त्यौहार मनाया जाता है। आजकल जैसे पटाखों का इस पर विशेष प्रचलन हो गया है। मैं आपको बता दूं कि पटाखों की अपेक्षा हमारे देश ने प्रकाश को ज़्यादा महत्व दिया है।
जिस प्रकार वायु प्रदूषण हो रहा है, इसको हम पटाखों को ना चलाते हुए प्रकाश पर्व पर दीपक का विशेष पूजन करें। और मैं आपको ये बताता हूँ कि किस प्रकार से हम पूजन करके माँ महालक्ष्मी को प्रसन्न कर सकते हैं। दारिद्र्यता विशेष एक अभिशाप है कई लोगों के लिए। आज मैं एक ऐसा आपको पूजन का तरीका बता रहा हूँ जो शास्त्रोक्त है और इस विधि से पूजन करके कैसा भी गरीब से गरीब व्यक्ति धनवान बन सकता है, जिससे उसकी दारिद्र्यता का नाश हो सकता है। सर्वप्रथम दीपावली के दिन, जैसे आज इस बार रविवार को 27 अक्टूबर को दीपावली आ रही है, तो रविवार को सुबह अच्छे चौघड़िए में, सुबह का आप विशेष ध्यान रखें, और ये चौघड़िया प्रारंभ हो रहा है 9 बजे से, लाभ का चौघड़िया प्रारंभ हो रहा है। तो इस चौघड़िए में गोबर और गोमूत्र से पूजन की जगह को पहले लीपे, लेपन करें। कितना भी आपका फर्श अच्छा फर्श वाला मकान हो, किंतु गोबर गोमूत्र से उस जगह को लीपें और उसके ऊपर स्वस्तिक बनाएं कंकु के द्वारा, और उस स्वस्तिक पर एक पान स्थापित करें, पान के ऊपर अक्षत स्थापित करें और उसके ऊपर वो पाटा स्थापित करें जिस पर महालक्ष्मी जी का स्थापन होना है। इसके पश्चात घी और तेल के दो ऐसे दीपक तैयार करें जो 24 घंटे चल सके। ये ध्यान रखें कि केवल संध्या के ही समय दीपक ना प्रज्वलित करना है, हमको लक्ष्मी जी की प्रसन्नता के लिए घी और तेल के दो दीपक प्रज्वलित करना है। एक दीपक कभी भी किसी देवता को नहीं लगाना चाहिए, दो ही दीपक लगेंगे। घी का दीपक हमारे सीधे हाथ की तरफ लगेगा और तेल का दीपक हमारे उल्टे हाथ की तरफ लगेगा। इन दोनों दीपकों को प्रज्वलित करके और सावधानी पूर्वक वो 24 घंटे चलें, इस प्रकार से हमको इन दीपक को प्रज्वलित करना है। अहोरात्र चलने वाला ही यह पूजन, अहोरात्र का अर्थ है 24 घंटे। जैसे ही आप दीपक प्रज्वलित करेंगे वैसे ही आपका ये पूजन प्रारंभ हो जाएगा। इसके पश्चात लक्ष्मी जी की पूजन की सुंदर तरीके से तैयारी करें और इसमें सर्वप्रथम आता है लक्ष्मी जी का वह चित्र जिसको हम पाना कहते हैं। लोग आजकल ऐसा पाना लेकर आते हैं जो पतला होता है और पूजन के 2-3 दिन बाद ही वो फट जाता है। चित्र ऐसा लेना चाहिए जो वर्ष पर्यंत बना रहे। जो हम लक्ष्मी जी का चित्र लगाते हैं और जिसका पूजन करते हैं, और वह एक दिन के लिए तो लक्ष्मी जी हमको चाहिए नहीं, वह तो हमको वर्ष पर्यंत लक्ष्मी जी चाहिए। तो वह लक्ष्मी जी का चित्र पूरे वर्ष लगा रहे। चित्र माता जी की या तो हरी साड़ी में होना चाहिए या लाल साड़ी में होना चाहिए अथवा पीली साड़ी में होना चाहिए। माता जी चतुर्भुजा हैं, इसलिए माता जी के चारों हाथ बड़े सुंदर और सुघड़ होना चाहिए। माता जी का मुखड़ा सौम्य, शांत और मुस्कुराता हुआ चेहरा होना चाहिए।
इस प्रकार से हम चित्र का चयन करें और उसे अपने पूजन के स्थान पर लगाएं और पश्चात उनका संध्या के समय में, जिस समय मुहूर्त अच्छा हो, आप अपने दुकान पर भी, अपने प्रासाद पर भी और अपने घर पर भी ये पूजन करें। पूजन का विधि मैं आपको उल्लेख कर रहा हूँ, इसको आप ध्यान से श्रवण करें। सर्वप्रथम ये ध्यान रखें, लक्ष्मी जी का अकेले पूजन कभी नहीं होता है। लक्ष्मी जी के साथ में अन्य देवताओं का भी पूजन करना चाहिए, जैसे कि नवग्रह। नवग्रह हमारे साथ जुड़े हुए हैं, अच्छे और बुरे का हमारे हमारे फल को वो देखते हैं, हमें फल प्रदान करते हैं। इसलिए नवग्रह का पूजन करें, दश दिक्पाल का पूजन करें, दीपक का पूजन करें, कलश एक स्थापित करें, कलश का पूजन करें और धन लक्ष्मी का पूजन करें। जो पैसा हम इकट्ठा करके रखते हैं, सबसे पहले तो ये बात आप ध्यान रखें कि एक ऐसी थैली बनाएं, लाल कलर की, लाल रंग के कपड़े की एक ऐसी थैली बनाएं जिसमें हम धन संचय कर सकें। बैंक में धन संचय करना अलग बात है, किंतु इस लाल वस्त्र की थैली में धन संचय करें। कैसे? हर दीपावली पर एक नए नोट की गड्डी, चाहे वो पाँच के नोट की हो, चाहे दस के नोट की हो, चाहे पाँच सौ के नोट की हो, एक गड्डी उसमें अवश्य डालें। और इस प्रकार से प्रतिवर्ष लक्ष्मी पूजन के समय पर एक एक गड्डी जब आप उसमें बढ़ाते चले जाएंगे तो धन संग्रह होता चला जाएगा। सूर्य पुराण के अनुसार, श्रीमद् भागवत महापुराण के अनुसार और अन्य पुराणों के अनुसार गृहस्थ को धन संचय करना चाहिए ताकि वह अतिथि का सत्कार कर सके। पुराणों में यह महत्व आया है। लक्ष्मी जी वहीं प्रसन्न रहती है जहां साल दर साल धन संचय होता रहता है। पूजन का जो धन है वह संचित होता रहे और उसका हम पूजन करें तो धन लक्ष्मी का पूजन, अन्न लक्ष्मी का पूजन, और अन्न लक्ष्मी में ज्वार का पूजन विशेष बताया गया। हमारे यहाँ धान्य में पूजन के योग्य ज्वार बताई गई है, इसलिए ज्वार का पूजन करें। इसके पश्चात मातृका पूजन करें और मातृका में षोडश मातृका और आपकी कुल देवी, इनका भी पूजन साथ में करना जरूरी है। इसके पश्चात लक्ष्मी जी को जो अत्यंत प्रिय है वो है उनके स्वामी नारायण। लक्ष्मी जी का अकेले पूजन कभी नहीं होता है। आपको पता होगा लक्ष्मी जी उल्लू पर बैठकर आती है, इसलिए अकेली आएगी तो उल्लू पर बैठकर आएगी और नारायण के साथ पूजन करेंगे तो गरुड़ पर बैठकर आएगी। इसलिए नारायण के साथ ही लक्ष्मी जी का पूजन करें। जब इतना पूजन हो जाए तब हम हमारे दरवाजे पर शुभ और लाभ, स्वस्तिक का चिन्ह और श्री लिख करके उनका भी पूजन करें। एक बात का विशेष ध्यान रखें कि भगवान के प्रिय लक्ष्मी जी और लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए ब्राह्मण जो भगवान का अत्यंत प्रिय है, इस ब्राह्मण का पूजन भी दीपावली को करना चाहिए। एक ब्राह्मण को हम अपने घर बुलाएं, उसका विधि विधान से पूजन करें, उसे दक्षिणा देकर संतुष्ट करें। ब्राह्मण का पूजन होने से भगवान नारायण की प्रसन्नता होती है और नारायण की प्रसन्नता से माँ जगदम्बा लक्ष्मी जी जो धनधान्य की देवी है उनकी प्रसन्नता स्वाभाविक है।
लक्ष्मी जी की प्रिय वस्तुएं मैं आपको बता रहा हूं, जिसके अनुसार हमें लक्ष्मी जी का पूजन करना चाहिए। लक्ष्मी जी की प्रिय वस्तुओं में कमल पुष्प है। जब हम पूजन करें तो लक्ष्मी जी को कमल पुष्प अवश्य चढ़ाएं और माता जी को मोगरा अथवा गुलाब का इत्र बड़ा प्रिय है, इसलिए इस इत्र के द्वारा भी पूजन करें। श्री लक्ष्मी जी को गोघृत बड़ा पसंद है, गाय के बना द्वारा बनाया हुआ घी, केसर के द्वारा, केसर को घिस कर और उसका लेपन माता जी को करे, उसको माता जी के मस्तक पर चढ़ाएं तो केसर भी माता जी को बड़ा प्रिय है। कमलगट्टे माता जी को प्रिय हैं और फलों में बेर, सीताफल और गन्ना माता जी को बड़ा प्रिय है। इस प्रकार हवन भी अगर कर सके, क्योंकि माता जी का जो भी स्वरूप हो, चाहे दुर्गा जी का हो, चाहे महासरस्वती जी का हो, चाहे महालक्ष्मी जी का हो, तीनों ही माता जी को हवन बड़ा प्रिय है। तो अगर रात्रि के समय में एक हवन कर सकें स्थिर लग्न में, वृषभ लग्न स्थिर लग्न है, सिंह लग्न स्थिर लग्न है, ज्योतिषियों के द्वारा आप इसे जान सकते हैं कि ये लग्न कब लग रही है। इस लग्न में आप माता जी का हवन करें। हवन किन पदार्थों से करना है? शाकल्य, शाकल्य कहते हैं आ, काले तिल, जो चावल, शक्कर और घी मिलाकर, और इसके साथ में अगर सूखा बीला बिल्व फल अगर है तो वह भी बड़ा उत्तम है। कमलगट्टे हैं तो वो बहुत उत्तम है। बेलपत्र, इनको एकत्रित करके श्री सूक्त के द्वारा माता जी का हवन करें। श्री सूक्त का पाठ और कनक धारा का पाठ अवश्य करें। संस्कृत में करें, हिंदी में नहीं करें। संस्कृत भाषा देव भाषा है, इसलिए शांति के साथ ये पाठ अवश्य करें। इसके पश्चात अर्धरात्रि तक जागें, ये नियम है, अर्धरात्रि तक हमें जागना चाहिए। और एक मंत्र मैं आपको दे रहा हूं, इस मंत्र के द्वारा ही पूजन करें और इस मंत्र के द्वारा ही हवन करें। आप ध्यान से श्रवण करें। ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमले कमलालये प्रसीद प्रसीद ओम श्रीम ह्रीम श्रीम महालक्ष्मी नमः स्वाहा। इस मंत्र के साथ, और इसके अलावा भी एक मंत्र है, आप अगर इस मंत्र से ना कर पाए तो एक सरल मंत्र भी है, ओम महालक्ष्म्यै च विद्महे विष्णुपत्न्यै च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात्। इस मंत्र के साथ पूजन करें, इसी मंत्र के साथ हवन करें। इसके करने से <clears throat> माता जी प्रसन्न होती है। जब हम घर का भोजन तैयार करें तो ध्यान रखें खीर अवश्य बनाएं और खीर का भोग माता जी को लगाएं। इस प्रकार पूजन करने के पश्चात आरती करें सपरिवार। हम पाश्चात्य संस्कृति को देखते हुए तैयार तो होते ही हैं, सुंदर वस्त्र पहनते हैं और तैयार होकर हम माता जी का पूजन करते हैं, किंतु हम जब हम तैयार हो तो माथे पर तिलक अवश्य होवे, तुलसी की माला अवश्य होवे हमारे शरीर पर, और इस प्रकार से तैयार होकर जब हम माता जी का पूजन करेंगे तब ही माता जी पूर्ण रूप से प्रसन्न होगी।
तो जिस प्रकार हम पटाखों में बहुत समय दे रहे हैं, जिस प्रकार हम इधर उधर जाने में और कुछ खरीदी करने में बहुत समय दे रहे हैं, उसी प्रकार मैं आपसे चाहूँगा कि आप इस पर्व पर महालक्ष्मी के इस पूजन में थोड़ा समय दें और जिस विधि के अनुसार मैंने पूजन बताया है, इस विधि के अनुसार आप महालक्ष्मी जी का पूजन करें, हवन करें, जिससे कैसा भी व्यक्ति हो, कितना भी गरीब और दरिद्रता का मारा हो, वह भी लक्ष्मी को, अष्टलक्ष्मी को प्राप्त होगा। अस्तु। Amritvani TV, जो कि डीजियाना पर 605 नंबर पर चलता है, ये बड़ा धार्मिक चैनल है और इस चैनल पर धर्म का प्रचार प्रसार व्यापक रूप से किया जाता है। अमृतवाणी, जिसे नाम से ही स्पष्ट है कि यहाँ संतों की अमृतवाणी झलक रही होती है, जिसे सुनकर सभी भक्तजन प्रसन्न होते हैं। इस अवसर पर आज अमृतवाणी के द्वारा मैं आप सभी लोगों को, अमृतवाणी चैनल के सभी दर्शकों को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं, हार्दिक बधाई देता हूं। 27 अक्टूबर रविवार के दिन लक्ष्मी पूजन की आप सभी को हार्दिक बधाई। आप इस त्योहार से दिन प्रतिदिन खूब उन्नति करें। लक्ष्मी जी आप पर सदैव प्रसन्न रहे, धन धान्य आपके यहाँ व्यापक रूप से बना रहे। जय श्री कृष्ण। मेरा नाम पंडित sanjay krishna trivedi है और रहवास इंदौर का है।